नमिश्कार रुस्तो इस डिसकेशन में हम 12 अक्टूबर 2022 के करेंड फिर के सभी इंपोर्टेंट कोश्चनों को कवर करेंगे पीडियाफ आप इसकी टेलीग्रम चैनल से डानूर कलीजिएगा टेलीग्रम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिसकेशन मोक्स में लीच दिया गया है अभी आज के डिसकेशन का पहला कोशन है परधान मंतिरी मोदी जी ने 10 अक्टूबर 2022 को किस राज्य में जरूरत मंद चातरों के लिए एक परीसर मोदी सेक्षिक संकूल के पहले चरंगा उदखटन किया है तो बताएए इस कोशन का सही आंशर क्या है आंसर हो जायेगा गुज़राद ए आप्शन ये फ़र्ष्ट कोशन का सही आंशर है बात करते हैं दूसर आप्शन होगी केरल की बात करते हैं के रिल की सरकार ने smart kitchen योजना इसको start किया उडिसा की सरकार ने आशिरवाद योजना इसको start किया आंधर प्रदेश की सरकार ने quality of education को develop करने के लिए sold program इसको start किया अब बात करते हैं गुजरात के बारे में गुजराफ से आप दो तिन point याद रखेगा गुजरात में है थोल लेक वैलेफ सेंचुरी इसको रामसर इस्टिटस दिया जा चुका है गुजरात में एक पॉइंट और याद रखेगा कि गुजरात किसले नीज में था गुजरात की सरकार ने इन अगर मुवाईल एप्लिकेशन इसको स्टार्ट किया और एक पॉइंट और याद रखेगा गुजरात में पहली बार बाली का पंचायत का गटन किया गया तो ये तीन पॉइंट आप याद रखेगा गुजरात से समधित जो मोस्ट इंपोटेंट है अब लोकेशन देखे आप ये लोकेशन है गुजरात की राजिस्थान, मद्यपरदेश, महराष्टा तीन राज्यों के साथ बाउंडरी शेर होती है पाकिस्तान के साथ गुजरात के इंटरनेशन बाउंडरी बनती है ये बेसिक इंफोर्मेशन है गांदीनगर कैपिटल है, एक मई 1960 में फोर्मेशन हुई थी टोटल भारत के नो राज्यों की सीमा समुद्र के साथ लगती है जिन में से लोंगश्ट कोश्ट लाइन, ये गुजरात की है पुपिंद्रवाई पटेल मुख्य मंतरियें आचारे देवरत राज्यपाल है एहमदबाद में इसकी हाई कोट है जहांके मुख्य नयादिस है अर्विंद कुमार सूर्सागर लेक, थोल लेक, गोमती लेक तीनो लेक, गुजरात में है सरदार सरवड है, नरमदर रीवर के किनारे है कमलेशोड है, हिरन रीवर के किनारे है दंतिवाड है, बानस रीवर के किनारे है कड़ान है, मही रीवर के किनारे है 33 जिले है, लोक सभा की 26 सीट राज्य सभा की 11, विधान सभा की 112 सीटे है नेशल पार्क के बात करें गिर नेशल पार्क इसे लेंड ओफ एश्याटिक लाइंस भी गा जाता है क्यों? क्योंकि एश्याटिक लाइंस पूरे भारत में सिर्फ गुजरात में देखने को मिलेंगे और गुजरात में भी कहाँ पर गिर नेशल पार्क में तो यी तो बात करी हमने गुजरात के बारे में सेकंड कोशन 2022 में अंतराष्टे बाली का दिवस कम मनाया गया तो अंतराष्टे बाली का दिवस ये हर साल 11 अक्टुबर को मनायाता है C option 11 October 2nd question का सही आंस है ये सितंबर 2022 के कुछ important days है जहां से question exam में पूछ जा सकता है तो इस slide का screenshot लेके इसके notes बना लेजेगा थर्ड question किस राज़े ने 10 October 2022 को football की संस्कृतिकियों जमेनी सितर तक ले जाने के लिए राज़े में football for all की शुरुवात की है तो ये किया किस राज़े ने उडिसा राज़े ने महराष्टा की सरकार ने जेल पर येटन इसको श्टार्ट किया अब बात है पर उडिसा की हुई है तो ये देखिया आफ ये है उडिसा का important current fair ये उडिसा का और current fair है ये location है ये basic detail है ये आप खुदी कबर कर लिजेगा simple language में यहाँ पर लिखा हुआ है फोर्थ question खबरों मेरा असोला भट्टी वनेजीव अभेरने किस राज़े केंद्र शाषित प्रदेस में है तो ये कहाँ पर है ये है दिल्ली में बी ऑप्शन इस question का सही answer है गोवा की सरकार ने पानी बजाओ योजरा इसको start किया आसाम के सरकार ने इसमार थाने बनाने के लिए मोलतर योजना इसको start किया तो बी option दिल्ली fourth question का सही answer है फिफ्थ question शरी हरीन अटराज का समंध किस छेतर से है इंका समंध है swimming से ये 5th question का सही आंसर है स्विमिन 5th question किसी ने 11 October 2022 को सही उक्तराष्टे विश्व भू इस्थानिक अंतराष्टे कॉंग्रेस को संबोधित किया तो बताइए इस question का सही आंसर क्या है आंसर हो जायागा इस question का B option नरंदर मोदी जी B option जो है ये 6th question का सही आंसर है इन्होंने 11 October 2022 को सही उक्तराष्टे विश्व भू इस्थानिक अंतराष्टे कॉंग्रेस को संबोधित किया 7th question नगर विमानन वंतरी जोती राधिति शिंदिया ने 10 October 2022 को किस सहर में चोथे हैली इंडिया सिखर सम्मेलंका उत्खाटन किया तो बताईए ये किस सहर में किया ये किया इन्होंने श्रीनगर में D option श्रीनगर जो है ये 7th question का सही आंसर है 8th question 2022 में किस तारिक को जै प्रकास नाराइंग की जैनती मिनाए गई तो बताईए इस question का सही आंसर क्या है इस question का सही आंसर है 11 October 11 October 2022 को जै प्रकास नाराइंग की जैनती मिनाए गई A option 11 October ये 8th question का सही आंसर है 9th question किसने अपना 25 वा वेश्वो बिलियर्ट्स खिताब जीता है तो बताईए ये किसने जीता है तो ये जीता है किसने पंकच अढवानी ने B option जो है पंकच अढवानी ये 9th question का सही आंसर है ये कल की question थे जो आप से पूछे गई थे पहला question 36 वे राष्टे खेलों में किस राच्चे की पूजा पटेल योगसन में स्वर्न जीतेने वाली पहली athlete बन गई है तो इस question का सही आंसर क्या हो जाएगा गुजरात second question 2022 में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस यानि World Migratory Birthday ये कम मनाय गया 2022 में ये मनाय गया कब 8 October को तीसरा question किस राच्चे के शोद करता होने पैथिया डिकोएंसिस नामक एक नहीं मचली की प्रजाती की खोच की है तो ये किस राच्चे में की है ये की है नागलेंड में फोर्थ question 2022 में किस तारीकों मुंसी प्रेम चंदिजी की पुर्नेतिती मनाय गई तो बताए कम मनाय गई 8 October को पाच्वा question किसको बैंक ओफ इंडिया मुचल फंड का सीईओ निउक्त किया गया है मोहित भाटिया 5th question का सही आंसर है 6th question घ्रह मंतरी अमिसा जी ने कहां पर लोहोपुरुस सरदारवल लभाई पटेल की प्रतीमा का आवरंग किया है पताए कहां पर किया है ये किया है गंग डॉक ने अब ये है ये आज की question है जिनका आँसर आपको बताना है comment box में पहला question 9 October 2022 को परधार मंतरी मोदी जी ने किस राच्चे के महसाना जिले में मोंडेरा को भारत का पहला 24x7 सोर उर्जा संचालित काउं घोशित किया है दूसरा question 2022 में विश्व मानसिक स्वास्ते दिवस यानि World Mental Health Day कम मनाया गया तीसरा question किस राच्चे सरकार द्वारा आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कारेकरम सुरू किया जा रहा है चोथा question 2022 में मैं यहाँ पर आएगा सिर्फ 2022 में जापानी F1 Grand Prix किसने जीता फिफ्ट question विदेशी चीतों की निगरानी के लिए कितने सदस्य टास्क फॉर्स का अगठन किया गया है छटा question 2022 में विश्व डाक दिवस कम मनाया गया तो इन 6 question उनका आपको comment box में बताना है फिलालिस discussion को हम यहीं पर रोकते हैं Thank you